अगर आपको रोटी बनाना नहीं आता है या फिर कुकिंग में नए हैं तो ये वीडियो आपके लिए एकदम परफेक्ट है। आज के इस वीडियो में मैंने आटा गूंदने से लेके roti, phulka और तिकोना पराठा जो है वो तीनों स्टेप बाय स्टेप बताया है, जो कि आपके लिए बहुत ही यूज़फुल है। साथ में ही मैंने पनीर की एक झटपट रेसिपी बताई है जो कि मिनटों में बन जाएगी। तो आप इस वीडियो को एंड तक देखिए और अगर आज का ये वीडियो आपको यूज़फुल लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं।
अगर आपको मेरी रेसिपीज अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ आप मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं।
Roti phulka या पराठा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक बर्तन में एक गिलास आटा लिया है। तो यहाँ पे ये गेहूं का आटा लिया है और मैंने यहाँ पे ग्लास इसलिए इस्तेमाल किया है क्योंकि मेज़रिंग कप जो है वो सबके पास नहीं होता है। तो पानी पीने के ग्लास से एक ग्लास आटा ले लें। आटा डालने के बाद हम इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे। तो एक चौथाई छोटा चम्मच नमक डाल दें, नमक इसमें ऑप्शनल है। अब हम इन दोनों को अच्छे से मिला देंगे। तो पहले आटा और नमक को अच्छे से मिला दें, उसके बाद हम इसमें पानी डाल के इसका एक डो बना लेंगे। तो पानी जो है वो सेम ग्लास से मैंने एक ग्लास पानी लिया है। मैंने यहाँ पे एक ग्लास इसलिए यूज़ किया है ताकि आपको पता रहे कि मैंने एक ग्लास आटा में कितना पानी यूज़ किया है। तो यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाल देंगे हम। पानी डाल के हम इसे अच्छे से मिला देंगे। थोड़ा थोड़ा करके पानी डालना है और पानी जो है वो मैंने रूम टेम्परेचर पे यानी नॉर्मल पानी यूज़ किया है, ठंडा या गर्म पानी नहीं ले। तो यहाँ पे थोड़ा थोड़ा करके पानी डाल रही हूँ मैं। एक साथ ज़्यादा पानी नहीं डालें, नहीं तो डो जो है वो कभी कभी गीला हो जाएगा। लेकिन अगर गीला हो जाता है तो आप थोड़ा सा ऊपर से सूखा आटा डाल दें। और यहाँ पे ये जो सारा आटा है ना उसे ऐसे एक जगह हमें असेंबल करना है। तो ऐसे इसे प्रेस करते रहे और एक जगह इसे लेके आए। तो मैंने एक ग्लास आटा के लिए एक ग्लास पानी लिया था यहाँ पे। तो देखते हैं कितना पानी यूज़ होता है। मैं ये सारी बातें इतनी डिटेल में इसलिए बता रही हूँ ताकि अगर आपको आटा गूंदना नहीं आता या रोटी बनाना नहीं आता तो आप इस वीडियो को देख के आराम से बना पाए। तो यहाँ पे मैंने सारे आटा को एक जगह इकट्ठा कर लिया है। जो ये आटा गूंदने का ये जो बर्तन है ना उसे भी ऐसे पोंछ लें। तो यहाँ पे पानी की ज़रूरत बिल्कुल नहीं लग रही है, आटा अच्छे से बंध गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं। तब हम हथेलियों के पीछे के हिस्से से इसे गूंद लेंगे। इससे आटा जो है यानी जो डो है वो स्मूथ हो जाता है और जब आप रोटी बनाएंगे तो उसमें क्रैक यानी दरारें नहीं आएंगी। तो आटा को आप जितने अच्छे से गूंदेंगे रोटी उतनी ही अच्छी बनेगी। तो यहाँ पे मैंने इसे मिला दिया है। तो पानी हमने एक ग्लास यूज़ किया था तो आधा ग्लास से थोड़ा सा ज़्यादा पानी यहाँ पे यूज़ हुआ है। तो आप मेज़रमेंट देख सकते हैं, एक ग्लास आटा के लिए इतना पानी यूज़ करें। तो अब हम क्या करेंगे कि डो को स्मूथ करने के लिए थोड़ा सा तेल इसके ऊपर डाल दें। तो एकदम मैंने यहाँ पे आप देख सकते हैं ज़रा सा तेल डाला है। उसके बाद इसे ऐसे मिला के एक बार गूंद लें। और अब हम इस डो को ढक के 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि ये थोड़ा फूल जाए। और उसके बाद जब आप रोटी बनाएंगे ना तो रोटी एकदम नरम मुलायम फूले फूले बनेंगे। तो इसे कवर कर दें और 10 मिनट के लिए रख दें। 10 मिनट बाद हम क्या करेंगे, इस डो को वापस एक बार ऐसे गूंद लेंगे। तो हथेलियों के पीछे के हिस्से से जैसे मैंने बताया इसे ऐसे गूंद लें।
तो ये हमारा डो जो है वो एकदम परफेक्ट रेडी हो चुका है, ये देखिए, है ना सॉफ्ट। तब हम इसकी लोई बना लेंगे। तो जितनी बड़ी आपको रोटी बनानी है उस हिसाब से लोई बना लें। पहले आप लोई बना के रख लें, उसके बाद रोटी बनाएं तो ये आपके लिए आसान होगा। तो मैंने यहाँ पे टोटल छः लोई बनाई है। अब हम चलते हैं रोटी बेलने के प्रोसेस में। तो यहाँ पे मैंने सूखा आटा रखा है, एक लोई लिया और सूखा आटा से ऐसे रोल करके और उसके बाद इसे बेल लेंगे। तो रोल करने के लिए आप क्या करें कि हथेलियों को कैसे घुमाना है, तो ऐसे क्लॉकवाइज, ये देखिए जैसे घड़ी की सुई घूमती है ना, वैसे ऐसे राइट वाले हैंड को हल्का सा भारी रखें और लेफ्ट वाले को हल्का। तो ऐसे करेंगे ना तो ये रोटी जो है वो खुद ही राउंड राउंड ऐसे घूमने लगेगी। तो यहाँ पे थोड़ा सा सूखा आटा मैं वापस लगाती हूँ। तो ये वाली जो रोटी है वो थोड़ी प्रैक्टिस के बाद ही अच्छी बनती है, लेकिन हाँ, जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे तब तक अच्छी रोटी बनेगी कैसे। तो थोड़ी सी मतलब दो चार दिन आप प्रैक्टिस कर ले, उसके बाद रोटी एकदम परफेक्ट गोल बनेगी। आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि हाथों को किस साइड भारी रखना है और किस साइड हल्का रखना है। अगर आपको बड़ी रोटी चाहिए तो लोई जो है वो बड़ी ले, अगर आपको छोटी रोटी चाहिए तो इसे छोटा रोल करें। तो यहाँ पे मैंने पतली रोटी बनाई है लेकिन थोड़ी सी बड़ी। तो ये हमने एक रोटी को रोल कर लिया है, इसे मैं अलग प्लेट में रख देती हूँ। अब मैं जो दूसरा तरीका बताने जा रही हूँ वो उनके लिए है जिन्हें कुकिंग बिल्कुल नहीं आती है। तो अगर आपको गोल रोटी खानी है और नहीं बन रहा है तो ये वाला प्रोसेस फॉलो करें। तो यहाँ पे लोई लेके सूखा आटा लगा के ऐसे, और इसे किसी भी डायरेक्शन में आप रोल कर लें, कोई हिसाब किताब नहीं है, जैसे मन करे वैसे आप इसे रोल कर लें। और उसके बाद एक गोल बर्तन से ऐसे टिफ़िन बॉक्स या कुछ ऐसा बर्तन ले लें और उसे ऐसे कट कर लें और इसके बाद किनारों को ऐसे निकाल दें। तो बन गई ना ये हमारी गोल रोटी बिना मेहनत के। तो यहाँ पे मैंने दूसरी रोटी रोल कर ली है। अब मैं आपको तीसरा तिकोना पराठा सिखाती हूँ। तो पराठा रोल करने के लिए जैसे हमने बाकी रोटियों को रोल किया है वैसे ही रोल करेंगे, इसे थोड़ा छोटा रोल करें। और इसके बाद हम क्या करेंगे, जब ये इतना बड़ा रोल कर लेंगे तब इसके ऊपर तेल या घी लगा दें। तो यहाँ पे मैं तेल यूज़ कर रही हूँ, स्प्रेड कर दें अच्छे से। इसके बाद हम इसे ऐसे फोल्ड कर देंगे, फिर इसके ऊपर वापस तेल या घी लगाएं। हमें इसे दो बार फोल्ड करना है, तो एक बार हमने पहले फोल्ड किया और दूसरी बार ऐसे। तो जैसे नमकीन होती है ना वैसे ऐसे इसे फोल्ड किया हमने। अब हम क्या करेंगे, इसके ऊपर सूखा आटा लगाएंगे और इसके बाद इसे रोल कैसे करना है, तीनों डायरेक्शन में हम इसे रोल करेंगे तभी ये तिकोना बनेगा। तो यहाँ पे बेलन ले लेती हूँ मैं और ये देखिए पहले इस डायरेक्शन से इसे रोल कर ले, तीनों कोना आप इसे रोल करें और फिर बीच में सेंटर में हल्के हाथों रोल करें। तो इसके बाद अगर आप इसे ऐसे रोल करेंगे ना तो शेप जो है वो एकदम परफेक्ट आएगा। अगर ज़रूरत पड़ती है तो थोड़ा सा सूखा आटा डाल लें, नहीं ज़रूरत पड़ती है तो ना डालें। बहुत ज़्यादा सूखा आटा नहीं लगाएं, नहीं तो रोटी जो है वो खाने में अच्छी नहीं लगेगी। तो ये हमने तिकोना पराठा रोल कर लिया है। तो यहाँ पे हमने एक नॉर्मल रोटी बनाई, एक कट करके, और तीसरा ये तिकोना पराठा। तो अब हम चलते हैं इसे कुक करने के प्रोसेस में। तो इसे पकाने के लिए गैस ऑन करके तवा गरम किया है मैंने। गैस का फ्लेम मीडियम हाई या फिर हाई रखे। तो पहले तवे को अच्छे से गर्म हो जाने दें, उसके बाद ज़्यादा गर्म हो जाए तो थोड़ा सा कम कर दे, लेकिन टेम्परेचर इतना ही रखे। अब हम इसके ऊपर ये रोटी डाल देंगे।
इसे हम आठ से दस सेकंड पकने देंगे। जैसे ही दस सेकंड हो जाएंगे हम इसे पलट देंगे। तो यहाँ पे इसे पलट दें और इसके बाद दूसरे साइड से इसे अच्छे से पका लें, क्योंकि इसका जो ऊपर का साइड है ना ये हम डायरेक्ट फ्लेम पे पकाएंगे। तो ये हो जाएगा फुल्का। तो यहाँ पे ये देखिए एक साइड पक गया है। तो अब हम क्या करेंगे, सिमटे से, सिमटा नहीं चिमटे से इसे ऐसे डायरेक्ट फ्लेम के ऊपर रख देंगे और इसके बाद दूसरे साइड ऐसे पका लेंगे। बस इसे ज़्यादा नहीं पकाना है। तो ये हमारा हो गया फुल्का। अब ये जो दूसरा वाला हमने कट करके बनाया ना वो मैं आपको पका के दिखाती हूँ कि इसका भी फुल्का बहुत अच्छा बनता है। तो आठ से दस सेकंड पकने दें और पलट दें। दूसरे साइड हम इसे अच्छे से पका लेंगे। आप चाहिए तो सूती के कपड़े से ऐसे हल्का सा प्रेस करें ताकि किनारे जो है वो अच्छे से पक जाए। जैसे ही नीचे के साइड से वो अच्छे से पक जाएगा, हम ऐसे चिमटे से इसे पकड़ के और डायरेक्ट फ्लेम पे रख के ऐसे फुला लेंगे। तो आप इसके ऊपर घी लगा लें अगर आपको पसंद है तो। अब मैं आपको रोटी बना के दिखाती हूँ जो डायरेक्ट तवे पे फुलाएंगे। तो आठ दस सेकेंड बाद इसे हम पलट देंगे और इसके बाद दूसरे साइड से अच्छे से पक जाने दें और उसके बाद पलट के हम इसे तवे पे ही फुलाएंगे। गैस का फ्लेम आप मीडियम हाई या फिर हाई रखें। रोटी को अगर आप मीडियम फ्लेम या फिर लो फ्लेम पे पकाएंगे तो वो कड़ी हो जाएगी। हाई फ्लेम पे ये फटाफट पकता है और जल्दी से फूलता भी है। तो यहाँ पे मैंने पलट दिया इसे। उसके बाद कपड़े से चारों तरफ इसे हल्का सा ऐसे प्रेस करेंगे। तो यहाँ पे ये देखिए रोटी जो है वो एकदम परफेक्ट फूली है बिना डायरेक्ट फ्लेम के। तो यहाँ पे मैंने Roti phulka बता दिया। अब मैं आपको तिकोना पराठा सेक के बताती हूँ। तो यहाँ पे पराठे को पकने दें, तेल या घी रखें साइड में और गैस का फ्लेम मैंने यहाँ पे मीडियम हाई रखा है। जैसे ही पराठा एक साइड से थोड़ा सा पक जाएगा, मतलब आठ दस सेकेंड, तब हम इसे पलट देंगे। पलटने के साथ ही इसके ऊपर तेल या घी लगा दें जो आपको पसंद है। और यहाँ पे एक बार मैंने इसके ऊपर ऐसे तेल घी लगा दिया है, फिर हम पलट देंगे और दूसरे साइड भी लगा देंगे तेल घी। अगर आप रोटी पराठा या फुल्का जो है वो पहली बार बना रहे हैं तो गैस का फ्लेम मीडियम रखें, हाई नहीं रखें। हाई फ्लेम पे वो जल्दी जल जाएगा और लो फ्लेम पे कड़ा हो जाएगा। तो मीडियम फ्लेम पे एकदम सेफ रहता है, आराम से पकाएं। तो ये हमारा पराठा जो है वो पक गया है, ये देखिए। तो हमने रोटी बना लिया, फुल्का बना लिया और ये तिकोना पराठा बना लिया। तो जो भी प्रोसेस आपको इजी लगे आप उस तरीके से बनाएं। और रोटी या फुल्का में आप चाहिए तो घी लगा के सर्व करें या घी लगा के रख दें तो ज़्यादा देर तक नरम रहते हैं। तो ये हमारा रोटी या पराठा जो है वो तैयार हो चुका है। आप इसे गर्मा-गर्म किसी भी सब्जी के साथ खाएं। पनीर की झटपट सब्जी बनाने के लिए एक पैन में हम तीन चम्मच तेल गरम करेंगे। फिर हम इसमें जीरा डाल देंगे। तो आधी छोटी चम्मच जीरा और एक हरी मिर्च बारीक कटी हुई डाल दें। इन दोनों को पका लेंगे। फिर हम इसमें प्याज डाल देंगे। तो एक बड़ा प्याज लिया है मैंने, प्याज को ऐसे मिला दें और तीन से चार मिनट तक प्याज को हम भून लेंगे। तो गैस का फ्लेम आप मीडियम रखिए और इसे पकने दें। जैसे ही प्याज जो है वो थोड़े से सॉफ्ट हो जाएंगे, हम इसमें डाल देंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट। तो आधा बड़ा चम्मच यहाँ पे अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दें, मिला दें इसे और इसे हम आधे मिनट के लिए प्याज के साथ पका लेंगे। जैसे ही अदरक लहसुन थोड़ा सा पक जाएगा हम इसे वापस मिक्स करेंगे और इसके बाद हम इसमें टमाटर डाल देंगे। तो यहाँ पे प्याज लहसुन अदरक को हमने पका लिया है। अब हम इसमें टमाटर डाल देंगे। तो एक बड़ा टमाटर मैंने बारीक काट के रखा है, मिला दें इसे। तो पहले हमने प्याज को पकाया, अब टमाटर को भी पका लेंगे। तो इसे तीन से चार मिनट तक छोड़ दें।
जैसे ही टमाटर जो है वो सॉफ्ट हो जाएंगे, प्याज भी पक चुका है, तो अब हम इसमें मसाले डालेंगे। तो आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर और आधी छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर। जीरा पाउडर हम नहीं यूज़ करेंगे। मिला दें इसे अच्छे से। अब हम इसे 10 से 15 सेकंड के लिए छोड़ देंगे ताकि मसाले जो है वो थोड़े भुन जाएँ। तो यहाँ पे हमने मसालों को भून लिया है। अब हम इसमें हरा मटर डालेंगे। तो आधा कप यहाँ पे फ्रोज़न मटर मैं यूज़ कर रही हूँ। अगर आप फ्रेश मटर यूज़ करें तो प्याज के साथ ही उसे डाल दें ताकि वो पक जाए। तो यहाँ पे फ्रोज़न मटर जो रहता है वो उबाला हुआ रहता है, तो इसे पकने में ज़्यादा समय नहीं लगता है। तो इसे ढक के दो मिनट तक पकने दें। दो मिनट यहाँ पे हो चुके हैं और ये हमारा मटर जो है वो पक गया है। तब हम इसमें पनीर डाल देंगे। तो 200 ग्राम पनीर के मैंने ऐसे छोटे टुकड़े किए हैं। पनीर डाल दें, नमक डाल दें स्वाद के अनुसार और इसके बाद हम इन सबको अच्छे से मिला देंगे। तो हमने इस सब्ज़ी में कम मसाला यूज़ किया है और बहुत ही फटाफट बनती है, मतलब पंद्रह मिनट में तो ये सब्ज़ी बन के तैयार हो जाती है। तो अब हम इसे ढक देंगे और पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे छोड़ना है। तो गैस का फ्लेम मीडियम कर दें और पाँच मिनट के लिए रख दें ऐसे। पाँच मिनट यहाँ पे हो चुके हैं और ये हमारी सब्ज़ी जो है वो बन के तैयार है। ये देखिए, इससे ज़्यादा इसे नहीं पकाना है। तो लास्ट में आप चाहिए तो थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल दें। धनिया पत्ता इसमें ऑप्शनल है। गैस को बंद किया मैंने और धनिया पत्ता को मिला के हम इस सब्जी को गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो है ना कितनी झटपट सब्जी, देखते देखते वीडियो ख़त्म भी हो गया, आपको पता भी नहीं चला होगा। तो ये हमारी पनीर की इंस्टेंट सब्जी जो है वो रेडी हो चुकी है। अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो सर्व करने के लिए आप इसे एक सर्विंग प्लेट में निकाल लें। तो जब भी आपको कोई जल्दबाजी हो और अच्छा खाने का मन हो तो फटाफट Roti phulka बनाएं और इसके साथ ही इंस्टेंट पनीर की सब्जी बनाएं। ये दोनों का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा लगता है। और इसके साथ आप चाहिए तो थोड़ा सा ऐसे सैलड रख दें। तो ये हमारा कॉम्बो जो है वो रेडी हो चुका है। बहुत इजी रेसिपी है, आप इसे ज़रूर ट्राई करें। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।